बिहार का प्राचीन नाम मगध है, जिसकी राजधानी प्राचीन में राजगीर थी। बिहार की वर्तमान राजधानी पटना का ऐतिहासिक नाम पाटलिपुत्र है। मगध साम्राज्य के महाप्रतापी राजा जरासंध हुए। सारण ज़िले में गंगा नदी के उत्तरी किनारे पर चिरांद, नवपाषाण युग, लगभग चार पाँच शून्य शून्य, दो तीन चार पाँच ईसा पूर्व और ताम्र युग, दो तीन चार पाँच, एक सात दो छह ईसा पूर्व से एक पुरातात्विक रिकॉर्ड है। बिहार के क्षेत्र जैसे मगध, मिथिला और अंग धार्मिक ग्रंथों और प्राचीन भारत के महाकाव्यों में वर्णित हैं। मिथिला को पहली बार इंडो आर्यन लोगों ने विदेह साम्राज्य की स्थापना के बाद प्रतिष्ठा प्राप्त की। देर वैदिक काल सी। एक छह शून्य शून्य, एक एक शून्य शून्य ईसा पूर्व के दौरान विदेह दक्षिण एशिया के प्रमुख राजनीतिक और सांस्कृतिक केंद्रों में से एक बन गया, कुरु और पंचाल के साथ। वेदाह साम्राज्य के राजा यहाँ जनक कहलाते थे। मिथिला के जनक की पुत्री एक थी सीता, जिसका वाल्मीकि द्वारा लिखी जाने वाली हिंदू महाकाव्य रामायण में भगवान राम की पत्नी के रूप में वर्णित है। बाद में विदेह राज्य के वाजिशी शहर में अपनी राजधानी था, जो वज्जी समझौता में शामिल हो गया, मिथिला में भी है। वज्जी के पास एक रिपब्लिकन शासन था, जहाँ राजा राजाओं की संख्या से चुने गए थे। जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथों में मिली जानकारी के आधार पर वज्जी को छठी शताब्दी ईसा पूर्व से गणराज्य के रूप में स्थापित किया गया था। गौतम बुद्ध के जन्म से पहले पाँच छह तीन बीसी में यह दुनिया का पहला गणतंत्र था। जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर का जन्म वैशाली में हुआ था। आधुनिक पश्चिमी पश्चिमी बिहार के क्षेत्र में मगध एक हज़ार वर्षों के लिए भारत में शक्ति, शिक्षा और संस्कृति का केंद्र बने। ऋग्वैदिक काल में यह बृहद्रथ वंश का शासन था। सन 684 बीसी में स्थापित हर्यंक वंश, राजगृह आधुनिक राजगीर के शहर से मगध पर शासन किया। इस वंश के दो प्रसिद्ध राजा बिंबिसार और उनके बेटे अजातशत्रु थे, जिन्होंने अपने पिता को सिंहासन पर चढ़ने के लिए कैद कर दिया था। अजातशत्रु ने पाटलिपुत्र शहर की स्थापना की, जो बाद में मगध की राजधानी बन गई। उन्होंने युद्ध की घोषणा की और बाजी को जीत लिया। हिरुआ वंश के बाद शिशुनाग वंश का पीछा किया गया था। बाद में नंद वंश ने बंगाल से पंजाब तक फैले विशाल साम्राज्य पर शासन किया। भारत की पहली साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य द्वारा नंद वंश को बदल दिया गया था। मौर्य साम्राज्य और बौद्ध धर्म का इस क्षेत्र में उभार रहा है, जो अब आधुनिक बिहार को बना देता है। तीन दो पाँच बीसी में मगध से उत्पन्न मौर्य साम्राज्य चंद्रगुप्त मौर्य ने स्थापित किया था, जो मगध में पैदा हुआ था। इसकी पाटलिपुत्र आधुनिक पटना में इसकी राजधानी थी। मौर्य सम्राट अशोक, जो पाटलिपुत्र पटना में पैदा हुए थे, को दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा शासक माना जाता है। मौर्य साम्राज्य भारत की आज तक की सबसे बड़ी साम्राज्य थी। ये पश्चिम में ईरान से लेकर पूर्व में बर्मा तक और उत्तर में मध्य एशिया से लेकर दक्षिण में श्रीलंका तक पूरा भारतवर्ष में फैला था।
इस साम्राज्य के पहले राजा चंद्रगुप्त मौर्य ने कै ग्रीक सत्राप को हराकर अफ़गानिस्तान के हिस्से को जीता। इनकी सबसे बड़ी विजय ग्रीस से पश्चिम एशिया तक के यूनानी राजा सेलेक्यूज निकेटर को हराकर पर्शिया का बड़ा हिस्सा जीत लिया था और संधि में यूनानी राजकुमारी हेलेन से विवाह किए जो कि सेलेक्यूज निकेटोर की पुत्री थी और हमेशा के लिए यूनानियों को भारत से बाहर रखा। इनके प्रधानमंत्री चाणक्य ने अर्थशास्त्र की रचना की जो इनके गुरु और मार्गदर्शक थे। इनके पुत्र बिंदुसार ने इस साम्राज्य को और दूर तक फैलाया व दक्षिण तक स्थापित किया। सम्राट अशोक इस साम्राज्य के सबसे बड़े राजा थे। इनका पूरा राज नाम देवानाम प्रिय प्रियदर्शी एवं राजा महान सम्राट अशोक था। इन्होंने अपने उपदेश स्तंभ, पहाड़, शिलालेख पे लिखाया जो भारत इतिहास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये लेख ब्राह्मी, ग्रीक, अरमिक में पूरे अपने साम्राज्य में अंकित किया। इनके मृत्यु के बाद मौर्य साम्राज्य को इनके पुत्रों ने दो हिस्से में बांटकर पूर्व और पश्चिम मौर्य राज्य की तरह राज्य किया। इस साम्राज्य की अंतिम शासक बृहद्रथ को उनके ब्राह्मण सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने मारकर वे मगध पे अपना शासन स्थापित किया। सन 240 में मगध में उत्पन्न गुप्त साम्राज्य को विज्ञान, गणित, खगोल विज्ञान, वाणिज्य, धर्म और भारतीय दर्शन में भारत का स्वर्ण युग कहा गया। इस वंश के महान राजा समुद्रगुप्त ने इस साम्राज्य को पूरे दक्षिण एशिया में स्थापित किया। इनके पुत्र चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने भारत के सारे विदेशी घुसपैठिया को हराकर देश से बाहर किया, इसीलिए इन्हें सकारी की उपाधि दी गई। इन्हीं गुप्त राजाओं में से प्रमुख स्कंदगुप्त ने भारत में हूणों का आक्रमण रोका और उन्हें भारत से बाहर भगाया और देश की बाहरी लोगों से रक्षा की। उस समय गुप्त साम्राज्य दुनिया की सबसे बड़ी शक्तिशाली राज्य था। इसका राज पश्चिम में पर्शिया या बगदाद से पूर्व में बर्मा तक और उत्तर में मध्य एशिया से लेकर दक्षिण में कांचीपुरम तक फैला था। इसकी राजधानी पाटलिपुत्र था। इस साम्राज्य का प्रभाव पूरी विश्व में था। रोम, ग्रीस, अरब से लेकर दक्षिण पूर्व एशिया तक था। मगध में बौद्ध धर्म मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के आक्रमण की वजह से गिरावट में पड़ गया, जिसके दौरान कई विहार और नालंदा और विक्रमशिला के प्रसिद्ध विश्वविद्यालयों को नष्ट कर दिया गया। यह दावा किया गया कि बारहवीं शताब्दी के दौरान हज़ारों बौद्ध भिक्षुओं की हत्या हुई थी। डीएन झा सुझाव देते हैं, इसके बजाय ये घटनाएँ सर्वोच्चता के लिए लड़ाई में बौद्ध ब्राह्मण की झड़पों का परिणाम थीं। 1540 में महान पस्तीस के मुखिया सासाराम के शेर शाह सूरी सम्राट हुमायूं की मुगल सेना को हराकर मुगलों से उत्तरी भारत ले गए थे। शेर शाह ने अपनी राजधानी दिल्ली की घोषणा की और 11वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी तक मिथिला पर विभिन्न स्वदेशीय राजवंशों ने शासन किया था। इनमें से पहला, जहाँ कर्नाट, अनवर राजवंश, रघुवंशी और अंततः राज दरभंगा के बाद। इस अवधि के दौरान मिथिला की राजधानी दरभंगा में स्थानांतरित की गई थी। एब अठारह के प्रथम सिपाही विद्रोह में बिहार के बाबू कुंवर सिंह ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1905 में बंगाल का विभाजन के फलस्वरूप बिहार नाम का राज्य अस्तित्व में आया। 1936 में उड़ीसा इसे अलग कर दिया गया। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान बिहार में चंपारण के विद्रोह को अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत फैलाने में अग्रगण्य घटनाओं में से एक गिना जाता है। स्वतंत्रता के बाद बिहार का एक और विभाजन हुआ और 15 नवंबर 2000 में झारखंड राज्य को इससे अलग कर दिया गया। भारत छोड़ो आंदोलन में भी बिहार की गहन भूमिका रही। देखें भारत छोड़ो आंदोलन और बिहार।
उत्तर भारत में 24 डिग्री 20 10, 27 डिग्री 31 15 उत्तरी अक्षांश तथा तिरासी डिग्री 19 50, 88 डिग्री 17 40 पूर्वी देशांतर के बीच बिहार एक हिंदी भाषी राज्य है। राज्य का कुल क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जिसमें बानवे हजार दो सौ सत्तावन दशमलव पाँच एक वर्ग किलोमीटर ग्रामीण क्षेत्र है। झारखंड के अलग हो जाने के बाद बिहार की भूमि मुख्यतः नदियों के मैदान एवं कृषियोग्य समतल भूभाग है। गंगा के पूर्वी मैदान में स्थित इस राज्य की औसत ऊंचाई एक सौ तिहत्तर फीट है। भौगोलिक तौर पर बिहार को तीन प्राकृतिक विभागों में बांटा जाता है, उत्तर का पर्वतीय एवं तराई भाग, मध्य का विशाल मैदान तथा दक्षिण का पहाड़ी किनारा। उत्तर का पर्वतीय प्रदेश सोमेश्वर श्रेणी का हिस्सा है। इस श्रेणी की औसत ऊंचाई 455 मीटर है, परंतु इसका सर्वोच्च शिखर आठ सौ चौहत्तर मीटर ऊंचा है। सोमेश्वर श्रेणी के दक्षिण में तराई क्षेत्र है। यह दलदली क्षेत्र है जहां साल वृक्ष के घने जंगल हैं। इन जंगलों में प्रदेश का इकलौता बाघ अभयारण्य वाल्मीकिनगर में स्थित है। मध्यवर्ती विशाल मैदान बिहार के पचानवे प्रतिशत भाग को समेटे हुए हैं। भौगोलिक तौर पर इसे चार भागों में बांटा जा सकता है। एक, तराई क्षेत्र। यह सोमेश्वर श्रेणी के तराई में लगभग 10 किलोमीटर चौड़ा कंकर बालू का निक्षेप है। इसके दक्षिण में तराई उपक्षेत्र है जो प्रायः दलदली है। दो, भांगर क्षेत्र। यह पुराना जलोढ़ क्षेत्र है। सामान्यतः यह आसपास के क्षेत्रों से सात माइनस आठ मीटर ऊंचा रहता है। तीन, खादर क्षेत्र। इसका विस्तार गंडक से कोसी नदी के क्षेत्र तक सारे उत्तरी बिहार में है। प्रत्येक वर्ष आने वाली बाढ़ के कारण यह क्षेत्र बहुत उपजाऊ है, परंतु इसी बाढ़ के कारण यह क्षेत्र तबाही के कगार पर खड़ा है। गंगा नदी राज्य के लगभग बीचों बीच बहती है। उत्तरी बिहार बागमती, कोशी, बूढ़ी गंडक, गंडक, घाघरा और उनकी सहायक नदियों का समतल मैदान है। सोन, पुनपुन, फल्गु तथा किऊल नदी बिहार में दक्षिण से गंगा में मिलने वाली सहायक नदियां हैं। बिहार के दक्षिण भाग में छोटा नागपुर का पठार, जिसका अधिकांश हिस्सा अब झारखंड है, तथा उत्तर में हिमालय पर्वत की नेपाल श्रेणी है। हिमालय से उतरने वाली कई नदियां तथा जलधाराएं बिहार होकर प्रवाहित होती है और गंगा में विसर्जित होती हैं। वर्षा के दिनों में इन नदियों में बाढ़ की एक बड़ी समस्या है। राज्य का औसत तापमान ग्रीष्म ऋतु में पैंतीस माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तथा जाड़े में पाँच माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस रहता है। जाड़े का मौसम नवंबर से मध्य फरवरी तक रहता है। अप्रैल में ग्रीष्म ऋतु का आरंभ होता है जो जुलाई के मध्य तक रहता है। जुलाई अगस्त में वर्षा ऋतु का आगमन होता है जिसका अवसान अक्टूबर में होने के साथ ही ऋतु चक्र पूरा हो जाता है। औसतन 1205 मिलीमीटर वर्षा का, का वार्षिक वितरण लगभग बावन दिनों तक रहता है जिसका अधिकांश भाग मानसून से होने वाला वर्षण है। उत्तर में भूमि प्रायः सर्वत्र उपजाऊ एवं कृषियोग्य है। धान, गेहूं, दलहन, मक्का, तिलहन, तंबाकू, सब्जी तथा केला, आम और लीची जैसे कुछ फलों की खेती की जाती है। हाजीपुर का केला एवं मुजफ्फरपुर की लीची बहुत ही प्रसिद्ध है।
हिंदी, अंगिका, भोजपुरी, मगही, उर्दू और मैथिली यहाँ की प्रमुख भाषाएँ हैं। बिहार की संस्कृति मगध, अंग, मिथिला तथा वज्जी संस्कृतियों का मिश्रण है। नगरों तथा गाँवों की संस्कृति में अधिक फर्क नहीं है। नगरों में भी लोग पारंपरिक रीति रिवाजों का पालन करते हैं तथा उनकी मान्यताएँ रूढ़वादी है। समाज पुरुष प्रधान है। प्रमुख पर्वों में छठ, होली, दीपावली, दशहरा, महाशिवरात्रि, नागपंचमी, श्री पंचमी, मुहर्रम, ईद, ईद उल अजहा तथा क्रिसमस हैं। सिखों के दसवें गुरु गोबिंद सिंह जी का जन्म स्थान होने के कारण पटना सिटी, पटना में उनकी जयंती पर भी भारी श्रद्धार्पण देखने को मिलता है। बिहार ने हिंदी को सबसे पहले राज्य आधिकारिक भाषा माना है, जिसके प्रमुख पटना, गया, औरंगाबाद, नवादा जिला, नालंदा जिला, जहानाबाद जिला इत्यादि है। हिंदी प्रदेश से होने के बावजूद बिहारी एक टोन बन गया है। बिहार अपने खानपान की विविधता के लिए प्रसिद्ध है। शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों व्यंजन पसंद किए जाते हैं। मिठाइयों की विभिन्न किस्मों के अतिरिक्त अनरसा की गोली, खाजा, मोतीचूर लड्डू, तिलकुट यहाँ की खास पसंद है। सत्तू, चूड़ा दही और लिट्टी चोखा जैसे स्थानीय व्यंजन तो यहाँ के लोगों की कमजोरी हैं। लहसुन की चटनी भी बहुत पसंद करते हैं। लालू प्रसाद के रेल मंत्री बनने के बाद तो लिट्टी चोखा भारतीय रेल के महत्वपूर्ण स्टेशनों पर भी मिलने लगा है। सुबह के नाश्ते में चूड़ा दही या पूरी जलेबी खूब खाए जाते हैं। चावल, दाल, सब्जी और रोटी बिहार का सामान्य भोजन है। बिहार की मालपुआ काफी स्वादिष्ट होता है। यह उत्तर भारत में बनाए जाने वाली डिश है। बिहार की बाकी व्यंजनों में दाल पूरी, खाजा, मखाना खीर, पेरुक्या, खजूरी, बैगन का भरता आदि शामिल है। भारत के अन्य कई जगहों की तरह क्रिकेट यहाँ भी सर्वाधिक लोकप्रिय है। इसके अलावा football, hockey, tennis, kho kho और गोल्फ भी पसंद किया जाता है। बिहार का अधिकांश हिस्सा ग्रामीण होने के कारण पारंपरिक भारतीय खेल कबड्डी हैं। राज्य के मुख्य उद्योग हैं मुंगेर में सिगरेट कारखाना आईटीसी, मुंगेर में आईटीसी के अन्य उत्पाद अगरबत्ती, माचिस तथा चावल आटा आदि का निर्माण मुंगेर में बंदूक फैक्ट्री, मुंगेर के जमालपुर में रेल कारखाना, एशिया प्रसिद्ध रेल क्रेन कारखाना जमालपुर, भागलपुर में शिल्प उद्योग, मुजफ्फरपुर और मोकामा में भारत वैगन लिमिटेड का रेलवे वैगन संयंत्र, बरौनी में भारतीय तेल निगम का तेलशोधक कारखाना है। बरौनी का एचपीसीएल और अमझोर का pyrites phosphate and chemicals limited P PCL राज्य के उर्वरक संयंत्र हैं। सीवान, भागलपुर, पंडौल, मोकामा और गया में पाँच बड़ी सूत कताई मिले हैं। उत्तर व दक्षिण बिहार में तेरह चीनी मिलें हैं, जो निजी क्षेत्र की हैं तथा पंद्रह चीनी मिलें सार्वजनिक क्षेत्र की हैं, जिनकी कुल पेराई क्षमता पैंतालीस शून्य शून्य टी। पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर और बरौनी में चमड़ा प्रसंस्करण के उद्योग है। कटिहार और समस्तीपुर में तीन बड़े पटसन के कारखाने हैं। हाजीपुर में दवाएँ बनाने का कारखाना, औरंगाबाद और पटना में खाद्य प्रसंस्करण और वनस्पति बनाने के कारखाने हैं। इसके अलावा बंजारी के कल्याणपुर सीमेंट लिमिटेड नामक सीमेंट कारखाने का बिहार के औद्योगिक नक्शे में महत्वपूर्ण स्थान है। औरंगाबाद का नया श्री सीमेंट का कारखाना।
बिहार में कुल सिंचाई क्षमता अट्ठाईस दशमलव छह तीन लाख हेक्टेयर है। यह क्षमता बड़ी तथा मंझोली सिंचाई परियोजनाओं से जुटाई जाती है। यहाँ बड़ी और मध्यम सिंचाई परियोजनाओं का सृजन किया गया है और अड़तालीस दशमलव नौ सात लाख हेक्टेयर क्षेत्रफल की सिंचाई प्रमुख सिंचाई योजनाओं के माध्यम से की जाती है। बिहार में सिंचाई नलकूप, कुआं और मानसून पर निर्भर करता है। एक समय बिहार शिक्षा के सर्वप्रमुख केंद्रों में गिना जाता था। नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा ओदंतपुरी विश्वविद्यालय प्राचीन बिहार के गौरवशाली अध्ययन केंद्र थे। 1917 में खुलने वाला पटना विश्वविद्यालय काफी हद तक अपनी प्रतिष्ठा कायम रखने में सफल रहा। किंतु स्वतंत्रता के पश्चात शैक्षणिक संस्थानों में राजनीति तथा अकर्मण्यता करने से शिक्षा के स्तर में गिरावट आई। हाल के दिनों में उच्च शिक्षा की स्थिति सुधरने लगी है। प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा की स्थिति भी अच्छी हो रही है। हाल में पटना में एक भारतीय प्रायोगिकी संस्थान और राष्ट्रीय प्रायोगिकी संस्थान तथा हाजीपुर में केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट तथा केंद्रीय औषधीय शिक्षा एवं शोध संस्थान खोला गया है, जो अच्छा संकेत है। बिहार के सभी जिलों में 2019 में एक एक सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज खोला गया है। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान, भागलपुर महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय, मोतिहारी, पूर्वी चंपारण दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय, बोधगया बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर, भागलपुर पटना विश्वविद्यालय, पटना पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय, पटना मगध विश्वविद्यालय, बोधगया बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बिहार विश्वविद्यालय, मुजफ्फरपुर तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय, भागलपुर ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय, दरभंगा कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय, दरभंगा जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय, छपरा भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय, मधेपुरा मुंगेर विश्वविद्यालय, मुंगेर पूर्णिया विश्वविद्यालय, पूर्णिया वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय, आरा नालंदा मुक्त विश्वविद्यालय, पटना मौलाना मजहरुल हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय, पटना राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय, पूसा, समस्तीपुर आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय, पटना। पटना मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, पटना इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान, पटना नालंदा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, पटना बुद्धा दंत चिकित्सा संस्थान एवं अस्पताल, पटना श्रीकृष्ण मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, मुजफ्फरपुर राय बहादुर टुंकी शाह होम्योपैथिक कॉलेज और अस्पताल, मुजफ्फरपुर अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, गया दरभंगा मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, लहेरियासराय कटिहार मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, कटिहार जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज और अस्पताल, Bhagalpur Vardhman institute of medical science, Pawapuri, Nalanda AIIMS Patna Madhubani medical college और अस्पताल मधुबनी। सेरिकल्चर इंस्टीट्यूट भागलपुर चाणक्य विधि विश्वविद्यालय, पटना अनुग्रह नारायण सामाजिक परिवर्तन संस्थान, पटना ललित नारायण मिश्रा सामाजिक परिवर्तन संस्थान, पटना केंद्रीय plastic engineering research institute CIPET, Hajipur केंद्रीय औषधीय शिक्षा एवं शोध संस्थान नाइपर, हाजीपुर होटल प्रबंधन, खानपान एवं पोषाहार संस्थान, हाजीपुर प्राकृत जैन शास्त्र एवं अहिंसा संस्थान, वैशाली।
बिहार राज्य भारतीय गणराज्य के संघीय ढांचे में द्विसदनीय व्यवस्था के अंतर्गत आता है। राज्य का संवैधानिक मुखिया राज्यपाल है, लेकिन वास्तविक सत्ता मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद के हाथ में होता है। विधानसभा में चुनकर आने वाले विधायकों द्वारा मुख्यमंत्री का चुनाव पाँच वर्षों के लिए किया जाता है, जबकि राज्यपाल की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। प्रत्यक्ष चुनाव में बहुमत प्राप्त करने वाले राजनीतिक दल अथवा गठबंधन के आधार पर सरकार बनाए जाते हैं। उच्च सदन या विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव अप्रत्यक्ष ढंग से छह वर्षों के लिए होता है। प्रशासनिक सुविधा के लिए बिहार राज्य को नौ प्रमंडल तथा अड़तीस मंडल जिला में बांटा गया है। जिलों को क्रमशः 101 अनुमंडल, 534 प्रखंड अंचल, 8471 पंचायत, 45103 गाँव में बांटा गया है। राज्य का मुख्य सचिव नौकरशाही का प्रमुख होता है, जिसे श्रेणीक्रम में आयुक्त, जिलाधिकारी, अनुमंडलाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी या अंचलाधिकारी तथा इनके साथ जुड़े अन्य अधिकारी एवं कर्मचारीगण रिपोर्ट करते हैं। पंचायत तथा गांवों का कामकाज सीधे तौर पर चुनाव कराकर मुखिया, सरपंच तथा वार्ड सदस्यों के अधीन संचालित किया जाता है। नगरपालिका आम निर्वाचन 2017 के बाद बिहार में नगर निगमों की संख्या 12, नगर परिषदों की संख्या उनचास और नगर पंचायतों की संख्या 80 है। पटना, तिरहुत, सारण, दरभंगा, कोशी, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर तथा मगध प्रमंडल के अंतर्गत आने वाले जिले इस प्रकार हैं: अररिया, अरवल, औरंगाबाद, कटिहार, किशनगंज, खगड़िया, गया, गोपालगंज, छपरा, जमुई, जहानाबाद, दरभंगा, नवादा, नालंदा, पटना, पश्चिम चंपारण, पूर्णिया, पूर्वी चंपारण, बक्सर, बांका, बेगूसराय, भभुआ, भोजपुर, भागलपुर, मधेपुरा, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, सासाराम, लखीसराय, वैशाली, सहरसा, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, सीवान, सुपौल, शिवहर, शेखपुरा। पटना एवं आसपास पटना राज्य की वर्तमान राजधानी तथा महान ऐतिहासिक स्थल है। अतीत में यह सत्ता, धर्म तथा ज्ञान का केंद्र रहा है। निम्न स्थल पटना के महत्वपूर्ण दार्शनिक स्थल हैं। प्राचीन एवं मध्यकालीन इमारतें, कुम्रहार परिसर, अगमकुआं, महेंद्र घाट, शेरशाह के द्वारा बनवाए गए किले का अवशेष ब्रिटिशकालीन भवन, जालान म्यूजियम, गोलघर, पटना संग्रहालय, विधानसभा भवन, हाईकोर्ट भवन, सदाकत आश्रम धार्मिक स्थल, महावीर मंदिर, बड़ी पटन देवी, छोटी पटन देवी, शीतला माता मंदिर, इस्कॉन मंदिर, हरमंदिर पटना, महाबोधि मंदिर, गया, माता सीता की जन्मस्थली, सीतामढ़ी, कवि विद्यापति सह उगना महादेव मंदिर, मधुबनी, द भारत स्थापत्यकला विष्णु मंदिर, सुपौल, सिंहेश्वरनाथ मंदिर, मधेपुरा, सबसे ऊंची काली मंदिर अररिया, नरसिंह अवतार स्थल पूर्णिया, सूर्य मंदिर, नवलखा मंदिर थावे, गोपालगंज, मां दुर्गा माता मंदिर, नेचुआ जलालपुर रामवृक्ष धाम, दुर्गा मंदिर, अमनौर वैष्णो धाम, आमी अंबिका दुर्गा मंदिर, मां दुर्गा की मंदिर छपरा, सीता जी का जन्म स्थान, पादरी की हवेली, शेरशाह की मस्जिद, बेगू अजाम की मस्जिद, पत्थर की मस्जिद, जामा मस्जिद, फुलवारी शरीफ में बड़ी खानकाह, मनर शरीफ, सूफी संत हजरत याह्या खां मनरी की दरगाह, भारत की प्रथम महिला सूफी संत हजरत बीबी कमाल का कब्र, जहानाबाद, मिथिलांचल ज्ञान विज्ञान के केंद्र, पटना तारामंडल, पटना विश्वविद्यालय, सच्चिदानंद सिन्हा लाइब्रेरी, संजय गांधी जैविक उद्यान, श्रीकृष्ण सिन्हा विज्ञान केंद्र, खुदाबख्श लाइब्रेरी एवं विज्ञान परिसर सारण तथा आसपास प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा से लगने वाला सोनपुर मेला, सारण जिला का नवपाषाण कालीन चिरांद गाँव, कोन्हारा घाट, नेपाली मंदिर, रामचौरा मंदिर, पंद्रहवीं सदी में बनी मस्जिद, दीघा सोनपुर रेल सह सड़क पुल, महात्मा गांधी सेतु, गुप्त एवं पालकालीन धरोहरों वाला चेचर गाँव वैशाली तथा आसपास छठी सदी ईसा पूर्व में वज्जसंघ द्वारा स्थापित विश्व का प्रथम गणराज्य के अवशेष, अशोक स्तंभ, बसोकुंड में भगवान महावीर की जन्मस्थली, अभिषेक पुष्करणी, विश्व शांतिस्तूप, राजा विशाल का गढ़, चौमुखी महादेव मंदिर, भगवान महावीर के जन्मदिन पर वैशाख महीने में आयोजित होने वाला वैशाली महोत्सव राजगीर तथा आसपास राजगृह मगध साम्राज्य की पहली राजधानी तथा हिंदू, जैन एवं बौद्ध धर्म का एक प्रमुख दार्शनिक स्थल है। भगवान बुद्ध तथा वर्धमान महावीर से जुड़ा कई स्थान अति पवित्र हैं। वेणुवन, सप्तपर्णी गुफा, गृद्धकूट पर्वत, जरासंध का अखाड़ा, गर्म पानी के कुंड, मखदूम कुंड आदि राजगीर के महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल हैं। नालंदा तथा आसपास नालंदा विश्वविद्यालय के भग्नावशेष, पावापुरी में भगवान महावीर का परिनिर्वाण स्थल एवं जल मंदिर, बिहार शरीफ में मध्यकालीन किले का अवशेष एवं चौदहवीं सदी के सूफी संत की दरगाह, बड़ी दरगाह एवं छोटी दरगाह, नवादा के पास ककोलत जलप्रपात गया एवं बोधगया हिंदू धर्म के अलावे बौद्ध धर्म मानने वालों का यह सबसे प्रमुख दार्शनिक स्थल है। पितृपक्ष के अवसर पर यहाँ दुनिया भर से हिंदू आकर फल्गु नदी किनारे पितरों को तर्पण करते हैं। विष्णुपद मंदिर, बोधगया में भगवान बुद्ध से जुड़ा पीपल का वृक्ष तथा महाबोधि मंदिर के अलावे तिब्बती मंदिर, थाई मंदिर, जापानी मंदिर, बर्मा का मंदिर, बौधनी पहाड़ी, इमामगंज, भागलपुर तथा आसपास प्राचीन शिक्षा स्थल के अलावे यह बिहार में तसर सिल्क उद्योग केंद्र है। पाल शासकों द्वारा बनवाए गए प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय का अवशेष, वैद्यनाथ धाम मंदिर, सुल्तानगंज, मुंगेर में बनवाया मीर कासिम का किला, मंदार पर्वत बौसी बांका एक प्रमुख धार्मिक स्थल जो तीन धर्मों का संगम स्थल है। विष्णु पुराण के अनुसार समुद्र मंथन यही संपन्न हुआ था और यही पर्वत जिसका प्राचीन नाम मंदराचल पर्वत मंदार वर्तमान में जो कि मथनी के रूप में प्रयुक्त हुआ था। चंपारण सम्राट अशोक द्वारा लौरिया में स्थापित स्तंभ, लौरिया का नंदनगढ़, नरकटियागंज का चाणक्यगढ़, वाल्मीकिनगर जंगल, बापू द्वारा स्थापित भीतिहरवा आश्रम, तारकेश्वर नाथ तिवारी का बनवाया रामगढ़ हाई स्कूल, स्वतंत्रता आंदोलन के समय महात्मा गांधी एवं अन्य सेनानियों की कर्मभूमि तथा अरेराज में भगवान शिव का मंदिर, केसरिया में दुनिया का सबसे बड़ा बुद्ध स्तूप जो पूर्वी चंपारण में एक आदर्श पर्यटन स्थल है। सीतामढ़ी तथा आसपास पुनौर में देवी सीता की जन्मस्थली, जानकी मंदिर एवं जानकी कुंड, हलेश्वर स्थान, पंतपाकड़, यहाँ से सटे नेपाल के जनकपुर जाकर भगवान राम का स्वयंवर स्थल भी देखा जा सकता है। सासाराम अफगान शैली में बनाया गया अष्टकोणीय शेरशाह का मकबरा वास्तुकला का अद्भुत नमूना है। देव देव सूर्य मंदिर, देव सूर्य मंदिर, देवाक सूर्य मंदिर या केवल देवाक के नाम से प्रसिद्ध, यह भारतीय राज्य बिहार के औरंगाबाद जिले में देव नामक स्थान पर स्थित एक हिंदू मंदिर है जो देवता सूर्य को समर्पित है। यह सूर्य मंदिर अन्य सूर्य मंदिरों की तरह पूर्वाभिमुख न होकर पश्चिमाभिमुख है।
देवार्क मंदिर अपनी अनूठी शिल्पकला के लिए भी जाना जाता है। पत्थरों को तराश कर बनाए गए इस मंदिर की नक्काशी उत्कृष्ट शिल्पकला का नमूना है। इतिहासकार इस मंदिर के निर्माण का काल छठी, आठवीं सदी के मध्य होने का अनुमान लगाते हैं, जबकि अलग अलग पौराणिक विवरणों पर आधारित मान्यताएँ और जनश्रुतियाँ इसे त्रेता युगीन अथवा द्वापर युग के मध्यकाल में निर्मित बताती हैं। परंपरागत रूप से इसे हिंदू मिथकों में वर्णित कृष्ण के पुत्र सांब द्वारा निर्मित बारह सूर्य मंदिरों में से एक माना जाता है। इस मंदिर के साथ सांब की कथा के अतिरिक्त यहाँ देव माता अदिति ने की थी पूजा। मंदिर को लेकर एक कथा के अनुसार प्रथम देवासुर संग्राम में जब असुरों के हाथों देवता हार गए थे, तब देव माता अदिति ने तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति के लिए देवारण्य में छठी मैया की आराधना की थी। तब प्रसन्न होकर छठी मैया ने उन्हें सर्वगुण संपन्न तेजस्वी पुत्र होने का वरदान दिया था। इसके बाद अदिति के पुत्र हुए त्रिदेव रूप आदित्य भगवान, जिन्होंने असुरों पर देवताओं को विजय दिलाई। कहते हैं कि उसी समय से देवसेना षष्ठी देवी के नाम पर इस धाम का नाम देव हो गया और छठ का चलन भी शुरू हो गया। अतिरिक्त पुरूरवा एल और शिवभक्त राक्षस द्वे माली सुमाली की अलग अलग कथाएँ भी जुड़ी हुई हैं जो इसके निर्माण का अलग अलग कारण और समय बताती हैं। एक अन्य विवरण के अनुसार देवार्क को तीन प्रमुख सूर्य मंदिरों में से एक माना जाता है, अन्य दो लोलार्क, वाराणसी और कोणार्क हैं। मंदिर में सामान्य रूप से वर्ष भर श्रद्धालु पूजा हेतु आते रहते हैं। हालाँकि, यहाँ बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में विशेष तौर पर मनाए जाने वाले छठ पर्व के अवसर पर भारी भीड़ उमड़ती है। बिहार के पर्यटन स्थल, भारत सरकार के आधिकारिक पोर्टल पर। भील भील जनजाति भारत की प्रमुख प्राचीन जनजाति है। इस जनजाति ने बिहार के कई इलाकों पर शासन किया। बिहार का इतिहास पटना के पर्यटन स्थल बिहारी खाना सुपर तीस भगवान महावीर का साधना काल। बिहार सरकार का जालस्थल बिहार में गीत संगीत।